आपके पास realme c55 है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप wallpaper चेंज कैसे कर सकते हैं अपनी पसंद का, या फिर अपने galllary में से कैसे सेट कर सकते हैं, scroll wallpaper कैसे सेट कर सकते हैं, तो फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ। तो एक तो आप थीम स्टोर से कर सकते हैं, तो थीम स्टोर मैं ओपन कर लेती हूँ और इसके बाद यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आएगा, इसको कट कर देंगे। wallpaper पे आप जाएंगे, यहाँ पे अलग-अलग वॉलपेपर्स आपको मिल जाएंगे, जो आपकी पसंद का है वो आप देख लेंगे, ठीक है। यहाँ से हॉट वाले मिल जाते हैं और यहाँ पे डार्क, अगर डार्क पसंद है तो यहाँ से आप ले लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे लेटेस्ट वाले जो आजकल आ रखे हैं, लेटेस्ट में है, तो यहाँ पे ना मैं डार्क में से कोई एक wallpaper ले लेती हूँ। मान लो ये वाला wallpaper है तो ये वाला लगा लेंगे। कोई सा भी एक wallpaper ऐसे करके चूज़ करके अप्लाई पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये स्क्रॉल होगा ऐसे करके, ठीक है। तो अभी ये मेरे को इतना खास लग नहीं रहा है, मैं बाहर से ही ले लेती हूँ कोई wallpaper जो स्क्रॉल होने पे अच्छा लगे, जैसे कि ये अप्लाई कर लेंगे और इसके बाद इसको ऑन कर देंगे तो ये स्क्रॉल हो जाएगा। ऐसे करके आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं। अप्लाई पे क्लिक करेंगे। अब इसको ना होम स्क्रीन पे क्लिक करेंगे क्योंकि स्क्रॉल तो होम स्क्रीन पे ही होता है और जूम आउट जूम इन का ऑप्शन भी था, वो आप कर सकते थे। तो देख सकते हैं ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो wallpaper आपका बहुत खूबसूरत लग रहा है, ठीक है। ये हो गया स्क्रॉल वाला wallpaper. और अब हम galllary में से कोई देख लेते हैं, तो यहाँ पे हम galllary ओपन कर लेंगे। तो galllary में कोई फ़ोटो थ्री डॉट पे जाना है और यहाँ पे सेट एज wallpaper पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अप्लाई पे क्लिक करेंगे। अब हम इसको लॉक स्क्रीन पे करेंगे। ये सेट हो चुका है। जब आप सेट करते हो ना तो आप यहाँ पे इसकी पोजीशन भी चेंज कर सकते हो, इतना इतना कैसे रखना है, जूम इन करना है, जूम आउट करना है, ठीक है। अब सेट तो हो गया है। ये स्क्रॉल वाला आपके होम स्क्रीन का है और ये लॉक स्क्रीन का है, देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।